Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे class 9th English Moments की जो बुक है उसका first chapter The Lost Child के MCQs. मुल्क राज आनंद इस चैप्टर के ऑथर हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, name the things that the child saw on his way to the fair. अब बच्चे ने उस मेले में जाते हुए जो जो चीज़ें देखी उसके बारे में हमें बताना है कि क्या क्या देखा उसने। क्या टॉयज़ देखे, स्वीट्स और गार्लैंड्स देखी यानी कि मिठाई की दुकान या मिठाइयाँ देखी और फूल की मालाएँ देखी, बैलून्स देखे या फिर ये सारी चीज़ें देखी। तो जब वो मेले के अंदर एंटर हुआ था या मेले में जाते हुए रास्ते में उसे सारी की सारी चीज़ें दिखाई दी थी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। Why did the child lag behind his parents? तो वो बच्चा था, वो अपने पेरेंट्स से बार बार पीछे क्यों छूट जाता था? ऑप्शन ए है because of the stops that he took to look closely at the at his favourite things, कि या तो वो रुक जाता था बार बार पीछे अपनी फेवरेट थिंग को देखने के लिए जो उसे पसंद थी। सेकंड है because he was walking slow, या फिर वो स्लो चल रहा था, because he was crying, या फिर रो रहा था, या फिर ये सारी चीज़ें थी। तो वो बार बार स्टॉप ले रहा था यानी कि रुक रहा था ताकि वो अपनी फेवरेट चीज, फेवरेट चीज़ों को देख सके, जिसकी वजह से वो अपने पेरेंट्स से बार बार पीछे छूट जाता था। तो इसका ए ऑप्शन सही आंसर है। Why did the child keep moving without getting any answer? तो वो बच्चा बार बार बिना आंसर के ही क्यों चल दिया जाता था, यानी कि उसे जवाब नहीं मिलता था फिर भी वो चुपचाप चल देता था बिना कुछ पूछे, ऐसा क्यों था? Because of distraction, because of too many attractions, because of his experiences and assumed notions about his parents और नन ऑफ the above. तो इसका करेक्ट आंसर तो है C option, because of his experiences and assumed notions about his parents, यानी कि वो पहले से ही अपने पेरेंट्स को अच्छे से जानता है कि उसके पेरेंट्स ने, उसके पापा ने घूर लिया, रेड आइड कर लिया, तो उसके बाद पता है चीज़ तो मिलने वाली है नहीं, तो चुपचाप वहाँ से चल दो। इस तरह का एक्सपीरियंस था उसे। और एज्यूम नोशंस थे, नोशंस क्या होते हैं? विचार, यानी कि वो जानता था, उसके विचार थे अपने पेरेंट्स के बारे में कि अगर एक बार घूर लिया तो आप अब वो चीज़ नहीं लेकर देंगे, इसलिए वो वहाँ से बिना जवाब मिले ही चल दिया करता था। नेक्स्ट है what did the child want to eat at the fair. अब चाइल्ड ने एंटर होते ही मेले में स्वीट की शॉप थी, तो वहाँ पर उसे स्वीट्स में क्या सबसे ज़्यादा चीज़ पसंद आई जो कि वो खाना चाहता था? क्या वो बर्फ़ी थी, पेस्ट्री थी, लड्डू थे या जलेबी थी? तो उसने फेयर में बर्फ़ी देखी थी जिसे कि वो, अ, खाना चाहता था, वो उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद थी बर्फ़ी। When did the child realise that he had lost his way? अब उस बच्चे को कब ये रियलाइज़ हुआ कि वो अपना रास्ता भटक चुका है या अपने पेरेंट्स से दूर हो चुका है? While running, while eating ice cream, when he turned to take permission from his parents to take a ride on a roundabout, or none.
तो जब वो भाग रहा था या फिर वो जब आइसक्रीम खा रहा था या फिर जब वो परमिशन लेने के लिए मुड़ा था अपने पेरेंट्स से कि मैं झूला ले लूँ, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जब वो झूला लेने के लिए परमिशन लेने लगा अपने पेरेंट्स से और मुड़ा, तब उसने देखा कि उसके पेरेंट्स उसके पास नहीं खड़े हैं, वो उसे कहीं नहीं दिख रहे थे। What did the child do when he realised that he had lost his way? अब जब बच्चे को ये पता चला कि वो अपना रास्ता भटक चुका है, अपने पेरेंट्स से दूर हो चुका है, तो वो क्या करने लगा? Cried and run here and there, क्या वो रोने लगा और इधर उधर भागने लगा? फेल्ट हैप्पी, या फिर बहुत खुश हुआ? रिपोर्टेड टू द ऑफिस, या फिर उसने ऑफिस में रिपोर्ट किया, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो जब उसको ये रियलाइज़ हुआ कि वो अपने पेरेंट्स से दूर हो गया है, तो वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगा, इधर उधर भागने लगा। इधर इधर इसमें चैप्टर में वर्ड यूज़ हुआ था हेयर एंड देयर के लिए, तो इधर उधर भागने लगा और ढूँढने लगा कि मेरे पेरेंट्स कहाँ हैं, और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, I want my mother, I want my father. Next है, why did the child lose in interest in all the things he was interested earlier? तो जब बच्चा अपने पेरेंट्स से दूर हो गया था तो उसने रियलाइज़ किया कि वो सारी चीज़ें उसके लिए कुछ भी नहीं है जिसमें कि वो पहले इंटरेस्ट ले रहा था। तो यहाँ पर हमें क्या पूछा गया, why did the child lose interest? तो जिन चीज़ों में उसको पहले इंटरेस्ट आ रहा था, अब उन्हें, उस बच्चे को उन चीज़ों में इंटरेस्ट क्यों नहीं आ रहा? Because of separation from his parents and losing his way. क्या बच्चों, बच्चे का अपने पेरेंट्स से दूर होने की वजह से ऐसा था, या फिर रास्ता भटक जाने की वजह से? Because of no response from his parents, या फिर उसे पेरेंट्स से रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था इसलिए। Because his interest was change, या फिर उसका इंटरेस्ट चेंज हो चुका था, या कांट से। तो जब वो अपने पेरेंट्स से दूर हो चुका था, अपना रास्ता भटक गया था, तब उसे ये रियलाइज़ हुआ कि मेरे पेरेंट्स मेरे लिए ज़्यादा ज़रूरी हैं, इसलिए उसे अब उन चीज़ों में कोई इंटरेस्ट नहीं रहा, उसे अपने पेरेंट्स चाहिए थे बस। नेक्स्ट है, what did the child realise? तो बच्चे ने क्या रियलाइज़ किया? द फेयर वाज चार्मिंग, क्या वो जो मेला है वो शानदार है? द टॉयज़ वर अट्रैक्टिव, क्या जो खिलौने हैं वो अट्रैक्टिव हैं? That parents are the most valuable asset, या फिर पेरेंट्स जो हैं वो बहुत ही मूल्यवान चीज़ हैं, या फिर नन ऑफ द अबव, या इनमें से कोई भी नहीं। तो बच्चा जब अपने पेरेंट्स से दूर हुआ तब उसने ये रियलाइज़ किया कि जिन चीज़ों में मैं पहले इंटरेस्ट ले रहा था वो तो अब कुछ भी नहीं है, मुझे मेरे मम्मी पापा ही चाहिए किसी भी कीमत पर। तो तब उसे रियलाइज़ हुआ कि मेरे पेरेंट्स जो हैं वही मेरे लिए वैल्यूबल एसेट हैं। नेक्स्ट है, what did the child speak repeatedly after losing his parents? तो जब उस बच्चे ने अपने पेरेंट्स से दूर हो गया था या फिर भटक गया था, उनसे दूर हो चुका था, तब वो बार बार क्या बोलने लगा? I want my father, I want my mother, I want ride, I want toys और I want swings. तो इसका आंसर मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, ये लाइन आई थी I want my father, I want my mother. वो बार बार यही चिल्लाया जा रहा था कि मुझे मेरे मम्मी चाहिए, मुझे मेरे पापा चाहिए। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, how did the generous man try to calm down the child?
तो वो जेनरस मैन जो दयालु आदमी आया था वो बच्चे को किस तरह से शांत करना चाह रहा था? Showing him different toys, taking him to rides, talking to him and diverting his attention और ऑल ऑफ द अबव। तो ये सारी चीज़ें ही वो कर रहा था, उसे अलग अलग टॉयज़ दिखा रहा था, उसे कह रहा था कि चलो मैं तुम्हें झूले दिला देता हूँ, उससे बात भी कर रहा था और उसका, उसकी जो अटेंशन है वो भी डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहा था। तो ये सारी चीज़ें वो बंदा करके देख रहा था कि किसी तरह तो बच्चा मान जाए और चुप हो जाए। नेक्स्ट है who is the author of the lesson The Lost Child. तो इस चैप्टर का नाम मैंने स्टार्टिंग में ही बताया, चैप्टर के ऑथर हैं मुल्क राज आनंद। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है what does the story show. तो इस स्टोरी के अकॉर्डिंगली हमें क्या दिखाई देता है? Working of a fair, working of a village, village people are good और working of a child's mind. तो इसमें हमें पता लगता है एक बच्चे के दिमाग का, working of a child's mind की किस तरह वो बच्चा पहले तो अलग अलग चीज़ों में इंटरेस्ट ले रहा था, लेकिन जब वो अपने पेरेंट्स से दूर हुआ तब उसके मन में, उसके दिमाग में ये बातें आने लगी कि ये चीज़ें मेरे को नहीं चाहिए, मेरे को सिर्फ मेरे पेरेंट्स ही चाहिए। तो बच्चे का मन, बच्चे का दिमाग किस तरह से चेंज होता है उसके बारे में ही पूरी ये स्टोरी है। Where did the child go with his parents. तो वो जो बच्चा है वो अपने पेरेंट्स के साथ कहाँ जा रहा था या कहाँ गया था? विलेज फेयर में यानी कि गांव के मेले में, सिनेमा हॉल में, सर्कस में या फिर इन सभी जगह। तो वो बच्चा जो है वो विलेज फेयर में, गांव के मेले में गया था स्प्रिंग सीजन में, पतझड़ के मौसम की शुरुआत ही हुई थी तब। What is the theme of the story. तो इस स्टोरी की थीम क्या है? Closing, close bonding between parents and children, village people are good, we must go to village fairs और नन ऑफ द अबव। तो इस स्टोरी की जो थीम है वो है एक क्लोज बॉन्डिंग को दिखाया है पेरेंट्स और चिल्ड्रन के बीच में कि किस तरह से ना बच्चे ना पेरेंट्स अपने एक दूसरे के बिना रह सकते हैं। Who took the child to the fair. तो बच्चे को मेले में कौन लेकर गया था? पेरेंट्स, वो दयालु आदमी, दोस्त या फिर नन ऑफ द अबव। तो बच्चे को मेले में उसके पेरेंट्स लेकर गए थे, वो अपने पेरेंट्स के साथ घूम घूम के बीच में से कहीं ना कहीं से मेले में पहुंचा था। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने Telegram चैनल का लिंक दिया है, उस लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा Telegram चैनल, या फिर मैंने ऊपर Telegram आईडी दी है Solution Hub 0001, ये Telegram पर सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको पीडीएफ आज शाम तक इसकी मिल जाएगी। नेक्स्ट है why were the parents holding the hand of their child. तो जो पेरेंट्स है वो बार बार अपने बच्चे का हाथ क्यों पकड़ रहे थे? To protect him from the crowd, क्या वो उसे क्राउड से बचाना चाह रहे थे? बिकॉज ऑफ देयर फियर्स, या फिर उन्हें डर लग रहा था? टू हेल्प हिम, या फिर वो उसे हेल्प करना चाहते थे, या फिर नन ऑफ द अबव। तो वो जो पेरेंट्स है वो अपने बच्चे को क्राउड से बचाना चाह रहे थे कि कहीं ये बीच में मेले में भटक ना जाए कहीं, इसलिए वो उसका हाथ पकड़ रहे थे बार बार।
Select the things that the generous man did after picking up the child. तो बच्चे को अपनी गोद में उठाने के बाद वो दयालु आदमी क्या-क्या चीज़ें ट्राई कर रहा था, क्या-क्या करके देख रहा था। आस्क्ड हिज नेम, क्या उसने उसका नाम पूछा। Consoled and offered many attractive things, उसे सांत्वना दी और काफ़ी अट्रैक्टिव थिंग्स भी ऑफर की कि ये ले लो वो ले लो। आस्क्ड हिज पेरेंट्स नेम, या फिर उसके पेरेंट्स का नाम पूछा, या फिर ये सभी चीज़ें की। तो उस दयालु आदमी ने उस बच्चे का नाम पूछा, अपने उसके पेरेंट्स का नाम पूछा, उसे कंसोल भी किया, सांत्वना भी दी कि चुप हो जाओ बेटा, उसे काफ़ी अट्रैक्टिव थिंग्स भी दिखाई कि वो किसी ना किसी तरह से डिस्ट्रैक्ट हो जाए उस बात से। तो ये सारी चीज़ें उसने की थी। What does a child's refusal to all the attractive things show towards the end? तो बच्चा हर एक चीज़ में अब मना करने लग गया था कि मुझे ये भी नहीं चाहिए वो भी नहीं चाहिए। इससे हमें क्या पता लगता है? चाइल्ड लॉस्ट इंटरेस्ट, क्या बच्चे ने वो सारा इंटरेस्ट खो दिया था? चाइल्ड्स ऑब्स्टिन, चाइल्ड ऑब्स्टिनेसी, या फिर बच्चा, बच्चा जिद करने लग गया था या हट करने लग गया था। Bond of the love between child and parent is above everything, या फिर जो माता पिता और बच्चों का प्यार है वो सर्वोपरि था, यानी कि सबसे ऊपर था, या फिर नन ऑफ द अबव, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर है कि जो बच्चे का और उसके मम्मी पापा का एक दूसरे के प्रति प्यार था वो सबसे ऊपर था, इसलिए वो सारी चीज़ें अब रिफ्यूज़ करने लग गया था। Name the characters in the lesson. तो लेसन में, इस चैप्टर में जो जो कैरेक्टर्स आए हैं उनके बारे में हमें बताना है, क्या पेरेंट्स हैं, जनरस मैन है, Lost Child है, या फिर ये सभी हैं। तो इस चैप्टर के अंदर ये सभी कैरेक्टर्स आए हैं, नाम किसी का भी, भी नहीं बताया है, लेकिन पेरेंट्स बताए हैं, उसके मम्मी पापा, Lost Child बताया है और जनरस मैन बताया है। उसके अलावा भी कैरेक्टर्स आए हैं कई। अब नेक्स्ट है, why did the child say no to all the things he was earlier crying for. तो बच्चे, बच्चा जो पहले सभी चीज़ों के लिए जिद कर रहा था अब उसके लिए मना क्यों करने लग गया था? क्या उसका इंटरेस्ट खो गया था उसमें, या फिर उसका इंटरेस्ट चेंज हो गया था because being with parents was more important, या फिर उसका अपने मम्मी पापा के साथ रहना ज़्यादा ज़रूरी था, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो उसके पेरेंट्स जो हैं वो उसके लिए ज़्यादा ज़रूरी थे, उनका साथ उसके लिए ज़्यादा ज़रूरी था, इसलिए वो सभी चीज़ों के लिए अब वो मना करने लग गया था। What did the lost child say when a man asked him whose baby are you? जब एक बंदे ने पूछा कि तुम्हारे मम्मी पापा कौन है, क्या नाम है उनका, या फिर किसके बच्चे हो तुम, तो वो बच्चा क्या बोला? The child said I want my father, I want my mother. The child said I want to go home. The child said I live in a village, या the child said I am feeling hungry. तो इन चारों ऑप्शंस में से बच्चे ने क्या बोला था, ये लाइन पहले भी आ चुकी है। तो बच्चा बार बार यही बोल रहा था कि मुझे मेरे मम्मी चाहिए, मुझे मेरे पापा चाहिए।
At what point in the fair did the child lose his parents? तो इस चैप्टर के अकॉर्डिंगली, स्टोरी के अकॉर्डिंगली मेले में किस जगह पर वो बच्चा जो है वो अपने पेरेंट्स से अलग हुआ था? क्या मिठाई की दुकान पर, फ्लावर की शॉप पर, बैलून सेलर के पास या फिर राउंड अबाउट पर यानी कि झूले के पास? तो वो बच्चा अलग हुआ था अपने पेरेंट्स से उस झूले के पास। वो उनसे परमिशन लेने के लिए मुड़ा कि मैं झूला ले लूँ, इतने में उससे उसके पेरेंट्स नहीं दिखे थे। The child wanted to have balloons yet he walked on, why? अब बच्चा बैलून्स तो लेने, लेना चाहता था लेकिन फिर वापस वो मुड़ा और चल दिया, ऐसा क्यों? He knew his parents would never buy him balloons. क्या उसे पता था कि उसके पेरेंट्स बैलून नहीं लेकर देंगे उसे? He knew his parents would say he was too old to play with such, uh, such toys. या फिर उसके पेरेंट्स ये बोलेंगे कि अब तुम इतने भी छोटे नहीं हो कि बैलून्स के साथ खेलो, या फिर इन दोनों में से कोई भी नहीं, या फिर दोनों ही। तो बोथ ए एंड बी हमारा सी ऑप्शन सही होगा कि उसे ये भी पता था कि उसके पेरेंट्स उसे बैलून नहीं लेकर देंगे और ये भी बोलेंगे कि अब तुम इतने भी छोटे नहीं हो कि बैलून के साथ खेलो। नेक्स्ट है what did the child want to have at the flower shop. तो वो बच्चा फूल की दुकान पर क्या लेना चाहता था? A garland of roses. Garland का क्या मतलब होता है? माला होता है। तो रोजेज की माला लेना चाहता था, वॉयलेट्स की माला लेना चाहता था, गुलमोहर की माला लेना चाहता था या लिलीज की माला लेना चाहता था। तो अ गार्लैंड ऑफ गुलमोहर, एक गुलमोहर की माला लेना चाहता था वहाँ से वो, जो उसे पसंद आई थी। What shop was there at the entrance of the fair? ये मैंने शायद पहले भी बताया है, मेले में एंटर होते ही स्टार्टिंग में कौन सी दुकान थी? मिठाई की दुकान थी, अ स्वीट मीट शॉप थी। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर है। What did the child start doing when a shower of young flowers fell on him? तो जब वो पेड़ों के नीचे से जा रहे थे, तो बच्चा जब जा रहा था वहाँ से मेले के रास्ते में, तब उसके ऊपर काफ़ी सारे फूल गिर रहे थे। जब वो फूल गिर रहे थे उस पर, तब बच्चा क्या कर रहा था? He started collecting the flowers from the ground. क्या उसने ग्राउंड से फ्लावर्स कलेक्ट करने शुरू कर दिए? He started gathering the raining petals in his hands. या फिर वो जो पत्तियाँ गिर रही थी, फूलों की बारिश हो रही थी या पत्तियों की बारिश हो रही थी, उसे अपने हाथों में इकट्ठा करने लग गया था वो। He started dancing with joy. या फिर वो खुशी से नाचने लग गया था। He started climbing up the flower tree. या फिर वो जो फ्लावरिंग ट्री था उसके ऊपर चढ़ने लग गया था वो। तो उसने क्या किया, अपने दोनों हाथ खोल लिए और अपने हाथों में उन पत्तियों को इकट्ठा करने लग गया था। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है what did the parents do when they reached a shady grove. तो ग्रूव का क्या मीनिंग होता है? शेडी ग्रूव होता है जैसे काफ़ी सारे पेड़ हैं, उन पेड़ों के बीच में काफ़ी सारे पेड़ इकट्ठे हैं, उन पेड़ों के बीच में कुछ बैठने की जगह बनी होती है, तो उसे शेडी ग्रूव्स कहा जाता है, यानी कि काफ़ी सारे वृक्षों के बीच में बैठने की एक जगह, जगह होती है। तो मतलब वहाँ पर पहुँचे उसके पेरेंट्स, तो उन्होंने क्या किया? They collected some flowers from the child. क्या उन्होंने बच्चे से कुछ फ्लावर्स ले लिए? They lay down to rest for some time, या फिर वो लेट गए, हम थोड़ी देर रेस्ट करेंगे। They sat down on the edge of a well, या फिर वो किसी कुएँ के किनारे पर बैठ गए थे। They listen to the cooing of doves, या फिर वो डोव्स की कुइंग को सुनने लग गए थे, कुकू को सुनने लग गए थे। तो उन्होंने क्या किया था, वो एक कुएँ के किनारे पर बैठकर रेस्ट करने लग गए थे। Who said to the child come child come, come on the footpath. तो ये लाइन किसने बोली थी कि आ जा बच्चे आ जा, आ जा फुटपाथ पर बैठ जा? क्या पापा ने बोली थी, क्या उसकी मम्मी ने बोली थी, या मम्मी पापा दोनों ने ही बोली थी, या फिर उन दोनों में से किसी ने भी नहीं बोली थी? तो ये बात जो है ये उसकी मम्मी ने बोली थी कि आ जा मेरे बेटे आ जा, यहाँ पर फुटपाथ पे आ जा। How did the flowering mustard field look? तो जो सरसों के खेत थे वो किस तरह लग रहे थे? सिल्वर की तरह वाइट लग रहे थे, रोजेस की तरह रेड लग रहे थे, गोल्ड की तरह पीले लग रहे थे, या फिर एक रेनबो की तरह लग रहे थे? तो सरसों के खेत उसे गोल्ड की तरह पीले पीले दिखाई दे रहे थे, काफ़ी ज़्यादा चमक रहे थे। What did the father do when the child said I want that toy? जब उस बच्चे ने ये कहा कि मुझे ये खिलौना चाहिए, मुझे ये टॉय चाहिए, तब उसके पिताजी ने क्या किया? He at once bought the toy for the child. क्या उन्होंने बच्चे के लिए वो खिलौना खरीद लिया था? He said look child what is before you, या फिर उन्होंने ये कहा था कि देखो बच्चे तुम्हारे सामने क्या है। He looked at the child red eyes, या फिर उन्होंने उस बच्चे की तरफ गुस्से से देखा। He began to beat the child, या फिर वहीं पर उसे पीटने लग गए, उसकी सुताई कर दी। तो उसके पिताजी ने उसे वहाँ पर रेड आइड देखा था, यानी कि एकदम लाल लाल आंखों से गुस्से से देखने लग गए थे, जिसकी वजह से उसको पता लग गया था कि मुझे खिलौना वगैरह तो कुछ नहीं मिलने वाला, मार ना पड़ जाए, इसलिए वो चुपचाप चल दिया करता था। What did the parents say when the child lagged behind? अब जब बच्चा पीछे छूट जाता था तब उसके पेरेंट्स बार बार उसे क्या कहते थे? Come child come, come or you will be lost, come have this toys, come we are getting late. तो इन चार ऑप्शंस में से वो क्या कहते थे उसके पेरेंट्स? उसके पेरेंट्स कहते थे कम चाइल्ड कम, आजा मेरे बेटे आजा, जल्दी आजा। Who was the little boy going with? तो वो बच्चा किन के साथ जा रहा था? क्या अपने पापा के साथ, अपनी मम्मी के साथ, या फिर अपने मम्मी पापा के साथ, या किसी के साथ भी नहीं? तो बच्चा जो है मेले में जा रहा था अपने मम्मी पापा के साथ, दोनों के साथ ही जा रहा था। How were the people dressed for the festival? तो वो लोग थे वो फेस्टिवल के लिए, त्यौहार के लिए किस तरह से तैयार हुए थे? शैबीली तैयार हुए थे, यानी कि मतलब काफ़ी तुच्छ से दिखाई दे रहे थे, अजीब से, या फिर डेली रूटीन वाले कपड़े पहने थे उन्होंने, केयरलेसली यानी कि अजीब तरीके से ही पहने थे, या फिर स्कैंटिली यानी कि थोड़े थोड़े कपड़े पहने थे। तो लोगों ने जो डेली रूटीन वाले कपड़े होते हैं वही पहनकर वो मेले में गए थे तैयार होकर।
What did the child realise? तो बच्चे ने क्या रियलाइज़ किया? That the fair was charming, क्या मेला शानदार है? The toys were attractive, या फिर जो टॉयज हैं वो अट्रैक्टिव हैं। That parents are the most valuable asset, या फिर पेरेंट्स जो है वो मूल्यवान चीज़ है सबसे ज़्यादा, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो उस बच्चे ने ये रियलाइज़ किया था कि जितनी भी चीज़ें आ जाएं पर जब पेरेंट्स ना सामने हो तो उनके साम-, अ, उसके सामने फिर कोई भी चीज़ इतनी अट्रैक्टिव नहीं लगती है, सारी चीज़ें फीकी पड़ जाती हैं। What festival were the people going to celebrate? तो लोग कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे थे उस टाइम तक, उस टाइम पर? क्या होली थी, स्प्रिंग का सीज़न था यानी कि पतझड़ का मौसम शुरू हुआ था, दशहरा था या दिवाली थी? तो ना होली थी, ना दशहरा था, ना दिवाली थी, वहाँ पर स्प्रिंग का मौसम शुरू हुआ था यानी कि पतझड़ बारिश का मौसम शुरू हुआ था और वहाँ पर उस समय मेला लगा था, उसी को सेलिब्रेट करने के लिए लोग मेले में जा रहे थे। What did he do after making the plea? तो अपने पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करने के बाद वो क्या करता था? ही कंटिन्यू टू मूव, क्या वो चुपचाप आगे चल देता था? ही केप्ट ऑन प्लीडिंग, या फिर वो बार बार बोलता रहता था? ही स्टार्टेड क्राइंग, या फिर वो रोने लग जाता था? और ही स्टार्टेड इन मिड ट्रिक्स, या फिर वो बीच में ही रुक जाता था। तो वो क्या करता था, उसके पिताजी उसे गुस्से से घूरते थे और फिर वो वहाँ से चुपचाप चल देता था। पता था कि अगर मैं और जिद करूँगा तो मार मूर पड़ जाएगी, इसलिए वो चुपचाप चल देता था। According to the little boy his parents were, अब उस बच्चे के अकॉर्डिंगली उसके पेरेंट्स कैसे थे? लविंग थे, केयरिंग थे, सेल्फिश थे या ग्रीडी थे? तो उस बच्चे के अकॉर्डिंगली उसके पेरेंट्स ग्रीडी थे, लालची थे। The little boy somewhat knew that his request would, अब उस बच्चे को अंदर मन ही मन में पता था कि उसकी रिक्वेस्ट नॉट बी हीडेड नहीं मानी जाएगी, बी हीडेड मान ली जाएगी, बी ग्रांटेड एक्सेप्ट कर ली जाएगी और बी ग्रांटेड लेटर या बाद में मानी जाएगी। तो उस बच्चे को ये कंफर्म पता था, अंदर अंदर ही अंदर मन में कहीं पता था कि वो कितनी भी रिक्वेस्ट कर ले लेकिन उसकी रिक्वेस्ट नहीं मानी जाएगी। How was the little boy feeling while going to the fair? तो वो बच्चा कैसे फील कर रहा था मेले में जाते हुए? नर्वस था वो, या फिर full of life and laughter, या फिर वो अपनी ज़िंदगी अच्छे से जी रहा था, मस्ती से जा रहा था वहाँ पर और काफ़ी ज़्यादा खुश था, सैड एंड एंग्री, दुखी था और गुस्सा भी था, फ्राइटेंड था, डरा हुआ था। तो जब हम मेले में जाते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे अंदर भी काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है, एक एक्साइटमेंट होती है और वहाँ पर सारी चीज़ें हमें देखकर अट्रैक्टिव सी लगती हैं कि ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ। हालांकि कोई भी चीज़ हमारी काम की नहीं होएगी, फिर भी हम उसे चाहते हैं कि ले लें हम। तो वही चीज़ इसके साथ भी हुई थी और वो काफ़ी ज़्यादा खुश था इस चीज़ से कि वो मेले में जा रहा है, इसलिए बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है। What did the child do as they passed by the mustard field? तो बच्चे ने क्या किया था जब वो सरसों के खेतों के पास से जा रहे थे? He would try to catch the dragonflies as one of them settled down to rest there. क्या वो ड्रैगन फ्लाइज को पकड़ने लग गया था जो कि वहाँ पर एक आदि बैठ गई थी वहाँ पर रेस्ट करने के लिए? He ran after butterflies and caught some of them. या फिर वो बटरफ्लाइज के पीछे भाग रहा था और उन्हें पक-, उनमें से कुछ को पकड़ लिया था। ही कलेक्टेड सम फ्लावर्स, या फिर उसने फ्लावर्स कलेक्ट किए थे, या फिर वो भाग ही रहा था। तो उसने क्या किया था, एक, अ, ड्रैगन फ्लाई थी जो वहाँ पर रेस्ट करने के लिए बैठी थी, तो उसे पकड़ने के लिए वो वहाँ पर गया था या उसे पकड़ने लग गया था।
Who was playing the flute at the village fair in the story The Lost Child? तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो the story, The Lost Child story है, इसमें जब मेला था उसमें फ्लूट कौन बजा रहा था? क्या वो एक स्नेक चार्मर था, सपेरा था, या फिर एक फ्लूट सेलर था, बांसुरी बेचने वाला था, या फिर एक म्यूजिशियंस का ग्रुप था और fair authority in order to attract more crowd, या फिर ये फेयर अथॉरिटी ने काम किया था कि हाँ भाई बांसुरी वगैरह बजवाओ तो काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं वो अट्रैक्ट होंगे इस तरफ और आएंगे, बांसुरी वगैरह खरीदेंगे। तो ऐसा नहीं था, एक स्नेक चार्मर था, एक सपेरा था जो कि सांप को उठाने के लिए अपनी जो बीन है वो बजाया जा रहा था। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसी के साथ हमारे चैप्टर के जो MCQs हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। ये इसकी आंसर की है। पीडीएफ चाहिए तो Telegram चैनल का लिंक है वो ज्वाइन कीजिए, या फिर ऊपर Telegram आईडी है वो सर्च कर लीजिए Telegram पर और ज्वाइन कर लीजिए ताकि पीडीएफ आपको मिल जाए वहाँ पर। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you, bye bye, tata, जय हिंद।